कि नमस्कार दोस्तों आज कि इस वीडियो में आपको बताइंगे कि आप समग रही के वाई सी सिक्षा पोर्टल से समग डिखरती हैं विधλιहती ओंधिये 22 सब यदोज माइश्चत कर सकते यहां पर आपको सिलेक्ट करोगे आपके सामने इसा टेप ओपन हो जाएगा अब आपको यहां पर सिंपली क्या करना है आप मोबाल नमबर डालने जो आदरकाट से नमबर जुड़े हों यहां पर टाइप कर देना है अब यहां पर टाइप करोगे तो आपके सामने देखिए कुछ जैसा इंटरफेश देगा यहां पर टालने यहां पर टाइप यह चली कर देखिए यहां पर दच बेज़े गया ओटीप करमांग तो यहां पर आपको गशान को जया ओक्या करके आपके जापके फिल कर देना है ना के देखिए colors कशनके बांस यहां फो आपको क्लिक करो देना है आप को आपकोको सिंपली आप में यानकारी आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर जाएगी तो अब आपको क्या करना इसमें देखिए नीचे ओप्चन आ रहा है आदार EKYC करें इसपे क्लिक कर देना है जैसे आप इसपे क्लिक करोगे तो आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा देखिए आदार EKYC का तो यहाँ पे आपसे आदारकाट नमबर बुचा जाएगा तो आप यहाँ पे आपने आदारकाट नमबर डाल दीजिए जिसकी भी आप EKYC करवा रहे हैं आदरकाट नमबर दोनों में सेम डालना है आपको दोनों मारारTr काट नमबर डालना के बाद सिंपली आपको करना क्या है OTP दुवारा EKYC करें इस पर क्लिक कर देना है अगर Bayometrics करना चाहते हैं तो Bayometrics पर क्लिक कर दीजिए अन्यता OTP दुवारा EKYC करें इस पर क्लिक कर दीए देखिए जो Mobile Number आधार कार्ट से जुड़े हुए हैं उस पर OTP चली गई है सिंपली OTP आपको यहां पर पिल कर देना है जो आपके Mobile Number जुड़े हैं आधार से उस पर OTP चली गई है वो OTP आपको डाल लेनी है OTP डालने के बाद आपको सिंपली क्या करना इसमें देखिए OTP डाल लिए नरसार पिलå जाया जो वी डिटेव है Sमयर की Sama âgir की दोनों डिटेल यहां पर फुल उपन हो गई है आप क्या करना है आपको यहां पर Da calle यहां पर ढग देखिए Samaaride समयर की समयर की और एčुडियन के आधार कि दोनों डिटेल यहां पर शो हो गई है तो आपको simply आप क्या करना है complete EKYC पे click कर देना है दोस्तों जैसे complete EKYC पे आप click करोगे तो आपके सामने नया page open हो जायागा देखिए इस पे click करेंगे अपन जैसी click करेंगे देखिए अगर यह successful हो जाता है तो कोई बात नहीं अगर यह message fail का आ जाता है तो आपको simply क्या करना है फिर से दुसरे number mobile number से login करके यहाँ पर समग राइडी आप डालोगे विद्यार्थी की जानकारी समग राइडी जो पहले डाली थे आपने फस्ट वई प्रोसेस करनी है फिर से और समग राइडी डालने के बाद आपको यहाँ पर capture डालने के बाद विद्यार्थी की जानकारी देखे पर क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए नीचे detail शो हो जाएगी EKYC complete pending for receive at school मतलब यह KYC successful हो चुकी है आपने जो करी है अगर वो fail का message आता है तो आपको यह process करनी है अन्यता वहाँ पर अगर successful का message आता है तो कोई बात नी और अगर fail का message आता है तो आपको यह जानकारी फिर से इस तरीके से बरके देख लेना है कि आपकी समगर EKYC successful हुई ह या नी तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं यहां पर लिका हुआ आ गया है EKYC complete pending for received at school मतलब इसकुल में pending है तो जल्दी ही माफे हो जाएगी success धन्यवाद